दोस्तों, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको Update देना है मुझे इस Video में। Video एंड तक देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना जिससे ये Video सभी यूट्यूबर्स के पास पहुंच जाए। तो दोस्तों, Video स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं और अगर आपको हमारी Video पसंद आती है तो Video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, अभी का सीन ये है कि कुछ दिन पहले गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि कुछ बैंकों का हम मर्ज करने जा रहे हैं, जिनमें से बहुत सारे बैंक हैं। कौन-कौन से बैंक है जिनका मर्ज हो रहा है वो आप गूगल पे लिस्ट देख सकते हैं। जैसे इलाहाबाद बैंक का मर्ज कर दिया गया था इंडियन बैंक में। तो कहने का मतलब ये है कि 21 तारीख है कल, 21 तारीख को सभी यूट्यूबर्स की Payment रिलीज हो जाती है। जिनके Adsense account में हंड्रेड डॉलर पूरे होते हैं उनकी Payment जो है वो 21 तारीख को रिलीज हो जाती है। अब ऐसे में अगर आपने उसी बैंक का पूरा का पूरा डिटेल अपने एडसेंस में डाला हुआ है जो दूसरे बैंक में मर्ज हो गया तो आपकी Payment फंस जाएगी, आपकी Payment आपके खाते में नहीं आएगी और आप परेशान हो जाएंगे और फिर आपकी बैंक या Youtube कोई भी हेल्प नहीं कर पाएगा। इसलिए अगर आपका बैंक भी उस कैटेगरी में है जो मर्ज हो चुकी है दूसरे बैंक में, तो आज ही तुरंत से अपना Payment मेथड गूगल एडसेंस में जाके रिमूव कर दीजिएगा। बैंक से पता करके पूरी डिटेल का फिर आप उसको वहां पे फिल कर दीजिएगा। अगर बात मैं इलाहाबाद बैंक की करूं तो इलाहाबाद बैंक का कहना है कि 1 जुलाई तक हमारे वही आईएफएससी कोड, वही स्विफ्ट कोड काम करते रहेंगे जो पुराने वाले थे, बट 1 जुलाई के बाद वो भी बदल जाएंगे। इसलिए जिन्होंने इलाहाबाद बैंक का खाता नंबर डाला हुआ है इस महीने तो उनका Payment आ जाएगा, बट अगले महीने उनको भी पूरा का पूरा डिटेल चेंज करना पड़ेगा अपने बैंक से बात करके। तो उम्मीद करता हूं आपको Video अच्छी लगी होगी। लाइक कर देना, शेयर कर देना, Channel को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगली Video में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for watching.